तो बच्चो करेंगे में थर्ड कोशन और यह कह रहा है बच्चो एक्सप्रेश रेशियो कॉस एक टैन एक सेके इन टम्स अप साइन है मतलब मैं कॉस एक पॉस टू ऐसा क्या करूं कि साइन ही आना चाहिए लेफ्ट-ंड साइड में कॉस आएगा तो राइट-ंड साइड में सबसे पहले में एक फॉर्मूला होता है बच्चो जो मैंने आपको बताया था मैंने एक स्कूर आहेक ट्रिक करके बताया था आपको याद करने के लिए इसे करकर हैं अगर आप ने इंट्डॉड्ड़क्षन होगा तो देख ले ना बहुत अच्छा इंपोर्टन इंट्रो लाना है, x प्रेस करना है sin a की टम्स में, तो देखो, मैं sin a को इधर फिक दूँगा, right hand में, तो यह हो जाएगा, cos square a, equal to 1 minus sin square a, मुझे स्रिफ cos square नहीं, स्रिफ cos a लाना है, तो square हटाया है, cos a, equal to under root 1 minus sin square, तो देखो, बच्चो, cos a की जगा पे क्या आ गया, 1 minus sin square, तो देखो, मैं, cos a की जगा पे मुझे in terms of sin लाना था, तो sin मैंने लिया, इधर की तरफ, तो देखो, कितना easy है, तो पहला answer हो गया, अब दूसरा बोल रहा है, कि 10 a के हिसाब से लाओ, अब 10 a को in terms of sin a 10 a को in terms of sin a लाना है, तो मैं उसको next page में करता हूँ, तो देखो, 10 a के sin a लाना है किसी बितर है, तो 10 a के मैं लिख सकता हूँ, sin a upon cos a, 10 a को लिख सकता हूँ, sin a upon cos a, और cos a, अब ही मैंने यहापे solve किया था, cos a क्या होता है, 1 under root 1 minus sin square है, तो मैं इसके जगा लिख सकता हूँ, 10 a equals to sin a upon under root 1 minus sin square है, तो देखो, 10 a के respect में भी मैं sin लिया है, सब इधर इधर है ना, अब last है, sec a के term में लाना है, तो देखो, sec a को मैं के लिख सकता हूँ, sec a को लिख सकता हूँ, 1 upon cos a, और बच्चों आपको पता है कि, cos a क्या हो था, cos a क्या था मेरा under root 1 minus sin a, तो sec a भी मेरा क्या हो जाएगा, 1 upon under root 1 minus sin square a, तो देखो, बच्चों कितना easy था ही है, मुझे सरफ in terms of sin a लाना था, तो मैंने यह लिया है, ठीक है, अब हम करते हैं fourth question इसका,